हिमाचल प्रदेश में एक जून से बसे चलनी आरंब हो जाएगी इसको लेकर परिवहन विभाग ने तयारियां पूरी कर ली है परिवहन मंत्री गोविन सिंग ठाको ने कहा कि 60 प्रतिशत सवारियों के साथ ये बसे चलेगी वहीं सवारियों को मास्क पहनना और सनिटाइजर रखना होगा बसों में सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान रखा जाएगा गोविन सिंग ठाको ने कहा कि सुबह 7 बजे से शाम 7 बजे तक ही ये बसे चलेगी एक जून से यात्री परिवहन प्रारंब किया जा रहा है सारी स्टेज केरीज बसीज चलेगी सुबह 7 बजे लेकर साम को 7 बजे के मध्य में है और इसमें ट्रांस्पोर्ट डिपार्टमेंट ने अपनी और से पूरी तयारी कर ली है और उसमें HRTC ने भी सारी के सारी तयारिया कर ली है और हम पुरी तरह से तयार हैं प्रदेश की जनता की सेवा देने के लिए और अपना यात्री परिवहन प्रारंब करने के लिए और सभी से मेरी अपील है कि सब उसका लाभ भी लेंगे लेकिन फिजिकल डिस्टेंसिंग, मास्क लगाना, सेनिटाइजर लेकर के आना और इन सब बातों का ध्यान रखते हो सबका स्वागत भी है